भारत का इतिहास बहुत पुराना है। बताया जाता है कि भारत का इतिहास लगभग 75,000 साल पुराना है और इसका साफ साफ प्रमाण होमोसेपियंस की मानव गतिविधि से मिलता है। बता दें कि 5000 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता के वासियों ने कृषि और व्यापार पर आधारित एक शहरी संस्कृति विकसित कर ली थी। युगों के अनुसार भारत का इतिहास पाषाण युग से शुरू हुआ है। लेकिन दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ज़्यादा पुराने समय की बात नहीं करने वाले हैं, बल्कि आज से 500 साल पहले के भारत की सैर पर आपको ले चलेंगे। तो दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही रोचक वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों, आज से 5000 साल पुराने दौर में ना तो हमारे पास कोई मोबाइल फ़ोन था और ना ही टेलीविज़न, ना बिजली और ना किसी प्रकार का कोई मनोरंजन का साधन हुआ करता था। लेकिन आज हमारे पास वो सब सुविधाएं मौजूद हैं जिससे हमें किसी भी प्रकार की कोई कमी महसूस नहीं हो रही है। दोस्तों, आज का युग आविष्कारों का युग है। आज की टेक्नोलॉजी इतनी उन्नत है कि इससे हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, प्राचीन भारत के लोगों के पास इतनी साइंस और संसाधन मौजूद नहीं थे। आज भारत ब्रिटेन जैसे देश को पीछे करके विश्व की बड़ी इकॉनमी वाले देशों में शामिल हो गया है। आज से 500 साल पहले जब भारत में मुगल वंश का राज हुआ करता था, यह वह समय था जब भारत पर मुगल राज किया करते थे। इस समय संपूर्ण भारत में मुगल साम्राज्य फल फूल रहा था और वह अपने साम्राज्य को दिन प्रतिदिन विस्तार किए जा रहे थे। दोस्तों, मुगल शासन 17वीं शताब्दी से 19वीं शताब्दी के मध्य तक चला, लेकिन आज से 500 साल पहले भारत पहली बार गुलाम हुआ था। इसी वजह से उस समय भारत गरीब नहीं था, बल्कि भारत उस समय आर्थिक रूप से एक समृद्ध सभ्यता वाला देश था जो सदियों से अस्तित्व में था। उस वक्त पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान आज सभी भारत के हिस्सा हुआ करते थे। San 1500 ईस्वी में भारत की आबादी लगभग 10 करोड़ की रही होगी। उस समय यह आबादी वाला बड़ा देश माना जाता था। उस वक्त भारत में छोटे छोटे राजाओं के अलावा दो बड़े साम्राज्य भी थे। एक थी मुगलिया सल्तनत और दूसरी थी मराठा साम्राज्य। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि उस वक्त के लोगों की जीवन शैली कैसी रही होगी। आज हमारे पास नई नई टेक्नोलॉजी है और 24 घंटे मोबाइल हाथ में रहता है, जिससे आप और हम कई किलोमीटर दूर बैठे किसी भी व्यक्ति से आसानी से बात कर सकते हैं। लेकिन आज से 500 साल पहले ना तो स्मार्टफोन था, ना ही किसी प्रकार का कोई आधुनिक संसाधन। उस समय के लोगों की जीवन शैली बहुत ही सरल हुआ करती थी। उस वक्त लोग सारे दिन अपने खेतों में काम किया करते थे और शाम को घर वापस आकर भोजन करके भजन कीर्तन किया करते थे। दोस्तों, आज से 500 साल पहले महज घोड़ा गाड़ी या बैलगाड़ी ही हुआ करती थी, जिससे 100 से 200 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए ही हमें 2 से 3 दिन लग जाया करते थे। दोस्तों, इसी वजह से उस समय के लोग लगभग 400 से 500 किलोमीटर के भीतर ही अपना संपूर्ण जीवन व्यतीत कर दिया करते थे।
इससे अधिक की दूरी तय करना उनके लिए असंभव सा लगता होगा। उस समय के लोगों की कमाई के विषय में बात करें तो दोस्तों, आज के समय में हमारे बीच महंगाई एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुकी है। आज के लोगों की इनकम तो उस ज़माने के मुकाबले बहुत ज़्यादा है, परंतु आज महंगाई उससे भी ज़्यादा है। इसी कारण आज बेरोज़गारी भी एक बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है। लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं था, क्योंकि महंगाई कमाई से कम थी। आज से 500 साल पहले भारत में एक व्यक्ति दिन भर में लगभग 1.5 रुपये से 2 रुपये कमा पाता था और उस समय प्रति व्यक्ति सालाना आय 600 से 700 रुपया ही हुआ करती थी। दोस्तों, पर इसका मतलब यह नहीं है कि इनकम कम है तो महंगाई ज़्यादा होगी, बल्कि उस टाइम महंगाई भी बहुत कम हुआ करती थी। 500 साल पहले हमारा भारत पूर्ण रूप से कृषि पर ही निर्भर था, जिससे लोग अपनी ज़रूरत की चीज़ें खेती में ही पैदा कर लिया करते थे और अन्य बची हुई वस्तुओं को वस्तु विनिमय प्रणाली के अनुसार एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु से ले लेते थे, जिससे लोगों को अपनी आवश्यकता की वस्तुएं मिल जाया करती थी। दोस्तों, आज वर्तमान में हम अपने चारों ओर बड़ी बड़ी और ऊंची इमारतें देख रहे हैं और यह प्रदूषण फैलाने वाले बड़े बड़े कारखाने देख रहे हैं। ये हानिकारक होते जा रहे हैं। लेकिन San 1500 में चारों ओर विशाल मैदान व जंगल पाए जाते थे, जिससे प्रदूषण ना के बराबर रहा होगा, क्योंकि उस वक्त इतनी ज़्यादा फैक्ट्रियां नहीं थीं, जिससे प्रदूषण भी ना के बराबर था। San 1500 में लोग कम बीमार हुआ करते थे और जो बीमार हुआ भी करते थे उनको गांव के वैद्य द्वारा जड़ी बूटियों से ही ठीक कर दिया जाता था। आज से 500 साल पहले प्रति व्यक्ति आयु 90 से 100 वर्ष तक हुआ करती थी, जबकि आज 70 से 80 वर्ष ही व्यक्ति जी सकता है। दोस्तों, उस दौर में लोग एक दूसरे की इज्जत किया करते थे, सभी धर्मों का सम्मान किया करते थे। उस समय आज जैसा सोशल मीडिया नहीं था, जिससे लोगों में दिखावा भी नहीं था। उस वक्त लोग जैसे थे वैसे ही रहना पसंद करते थे, ना कोई फैशन और ना ही बड़े बड़े सपने हुआ करते थे। दोस्तों, सोचो अगर उस समय हमारा भारत गुलाम ना हुआ होता और भारत में विदेशी आक्रमण ना हुआ होता और अंग्रेज़ ना आए होते तो शायद आज हमारा देश विश्व का सबसे शक्तिशाली देश होता। दोस्तों, हमारी इस बात से आप कहाँ तक सहमत हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के भारत में और 500 साल पहले के भारत में कितना अंतर है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.